दोस्तों, आज इस वीडियो में आप जानेंगे कि किस राज्य की स्थापना कब हुई थी, यानी कौन सा राज्य कब बना। तो उत्तर प्रदेश की स्थापना 26 जनवरी 1950 में हुई थी। बिहार की स्थापना 1 अप्रैल 1912 में हुई थी। छत्तीसगढ़ की स्थापना 1 नवंबर सन 2000 में हुई थी। हरियाणा की स्थापना 1 नवंबर उन्नीस में हुई थी। मध्य प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 में हुई थी। राजस्थान की स्थापना 1 नवंबर 1956 में हुई थी। आंध्र प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 में हुई थी। कर्नाटक की स्थापना 1 नवंबर 1956 में हुई थी। केरल की स्थापना 1 नवंबर 1956 में हुई थी। अरुणाचल प्रदेश की स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में हुई थी। असम की स्थापना 26 जनवरी 1950 में हुई थी। ओडिशा की स्थापना 1 अप्रैल 1936 में हुई थी। उत्तराखंड की स्थापना 9 नवंबर सन 2000 में हुई थी। गुजरात की स्थापना 1 मई 1960 में हुई थी। गोवा की स्थापना 30 मई उन्नीस सौ सतासी में हुई थी। झारखंड की स्थापना 15 नवंबर सन 2000 में हुई थी। तमिलनाडु की स्थापना 26 जनवरी 1950 में हुई थी। तेलंगाना की स्थापना 2 जून 2014 में हुई थी। त्रिपुरा की स्थापना 21 जनवरी 1972 में हुई थी। नागालैंड की स्थापना 1 दिसंबर उन्नीस में हुई थी। पंजाब की स्थापना 1 नवंबर उन्नीस में हुई थी। पश्चिम बंगाल की स्थापना 1 नवंबर 1956 में हुई थी। मणिपुर की स्थापना 21 जनवरी 1972 में हुई थी। महाराष्ट्र की स्थापना 1 मई 1960 में हुई थी। मिजोरम की स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में हुई थी। मेघालय की स्थापना 21 जनवरी 1972 में हुई थी। सिक्किम की स्थापना 16 मई 1975 में हुई थी। हिमाचल प्रदेश की स्थापना 25 जनवरी 1971 में हुई थी। आपको एक चीज़ बता दूं कि ज़्यादातर राज्यों की स्थापना 1 नवंबर 1956 में ही हुई है। और अब अगर आप ये जानना चाहते हैं कि भारत के किस राज्य में कितने ज़िले हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं कि किस राज्य में कितने ज़िले हैं, या फिर आपके मोबाइल स्क्रीन पर वीडियो दिख रही होगी, उस पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं कि किस राज्य में कितने ज़िले हैं।